तो प्रोड़ेश्ट के दिसक्स करूंगा माइक्रोग्नॉमिक्स के एक और टॉपिक जिसको कहते हैं शॉर्ट पीरिय्ड या शॉर्ट रन दोनों एक ही बात है शॉर्ट पीरिय्ड कह सकते हैं मगर प्रोड़क्शन कॉस्ट में यह बहुत इंप्रॉटन था तो चलिए शुरू करते हैं यह कैसा पीरियड है जिसमें जैदातर फैक्टर तो फिक्स रहते हैं उनकी कॉंटिटी को चेंज नहीं किया जा सकता मगर फिर भी इका दुका फैक्टर जो होते हैं उनकी कॉंटिटी को चेंज किया जा सकता है वो short period होता है In short period, output can be changed by changing the quantity of fixed factors sorry, variable factors and variable input So short period में हम output की quantity को increase कर सकते हैं, change कर सकते हैं कैसे अगर हम variable factor की quantity या variable input की quantity को change करें If producer wishes to expand output in short period they must do so by using more raw materials and hours of labor service अगर short period में अगर कोई भी output की demand जएदा होगी market में और उसे output जएदा बनानी पड़ गी तो short period में अगर उसके पास producer के पास जएदा labor raw material है या फिर raw material उसे असानी से मिल सकता है plus labor के जो hours of service हैं वो बढ़ाए जा सकें तो existing plant में भी वो जएदा माल बना सकता है माल लो मेरे पास एक factory है ठेक है अगर मैं 8 घंटे काम कराता हूँ अब market से demand जएदा समान किया गी तो मैं जो 8 घंटे काम कराता हूँ labor को कह दूँगा यार 2 घंटे फाल दू कर दो तुम्हें overtime दे दूँगा तो labor क्या है variable factor होगी न और raw material वाले को कह दिया कि मुझे double समान दे दे जितना दे सकता है उससे भी मंगा लिया तो short period में कुछ variable वो factors जिनको increase किया जा सके उसे variable factor कहते है और जिनको नहीं increase किया जा सके उसे fixed factor कहते है तो short period में fixed factor तो fix रहेंगे variable factor की quantity को बढ़ा के production को बढ़ाया जा सकता है यह main मुद्ध है यहाँ पे ठीक है I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe next video मैं मैं लेके आऊंगा आपके लिए long period क्या होता है इससे उल्टा है ठीक है, take care, have a nice day